किसने किसको किसकी उपाधि दी, इस वीडियो में दोस्तों आज हम जानेंगे। हमारा topic है महत्वपूर्ण व्यक्ति एवं उनसे संबंधित Upadhiyan. ये topic जरूर छोटा सा है परंतु परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और इनको हम एक ट्रिक के माध्यम से ध्यान रखेंगे जिससे आपको बिल्कुल भी रटने की आवश्यकता नहीं होगी। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी? अगर आपको पता हो तो आपको मिलते हैं तीन सेकंड, आंसर जरूर बताइएगा। ऑप्शन सी रविंद्रनाथ टैगोर। देखिए, महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि देने वाले थे रविंद्रनाथ टैगोर। देश की आज़ादी के लिए सत्य और अहिंसा को भी हथियार बनाया जा सकता है, यह बात महात्मा गांधी ने दुनिया को सिखाई थी। और रविंद्रनाथ टैगोर ने महात्मा जी को एक पत्र लिखा जिसमें गांधी जी को उन्होंने महात्मा से संबोधित किया था। तब से महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि प्राप्त हुई थी। अब देखिए कैसे ध्यान रखोगे, रविंद्रनाथ में रवि आ रहा है तो रवि से हो गया रविवार। जितने भी महात्मा हैं वो उनकी छुट्टी रविवार को भी नहीं होती है, बल्कि हम लोग जो काम करते हैं उसकी छुट्टी हमें रविवार को ज़रूर मिलती है, परंतु महात्माओं की छुट्टी रविवार को भी नहीं होती। वो अपना संघर्ष जो है रविवार को भी जारी रखते हैं। नेक्स्ट है, रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि किसने दी थी? रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि किसने दी थी? ऑप्शन बी महात्मा गांधी ने। जी हाँ, दोनों क्वेश्चन अपोजिट हैं। वहां पर हमने देखा कि महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि देने वाले थे रविंद्रनाथ टैगोर, और यहाँ पर रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि दी थी महात्मा गांधी ने। देखिए, उत्तम दर्जे की शिक्षा के प्रचार प्रसार के लिए रविंद्रनाथ टैगोर के इस लगाव को देखते हुए महात्मा गांधी ने उन्हें गुरुदेव की उपाधि दी थी। अब देखिए, महात्मा जो गुरुदेव होते हैं, गुरु होते हैं, गुरु कौन होते हैं भैया? एक महान व्यक्ति होते हैं, महात्मा होते हैं। तो ऐसे ध्यान रख पाओगे कि गुरुदेव की उपाधि देने वाले कौन थे? Mahatma Gandhi. Next question, Rajendra Prasad को देश रत्न की उपाधि किसने दी थी? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को देश रत्न की उपाधि किसने दी थी? ऑप्शन ए महात्मा गांधी ने। अब देखिए, इसे भी हम इसी प्रकार से ध्यान रखेंगे कि जो महात्मा गांधी थे वो हमारे देश के क्या हैं? पिता हैं। पूरा देश उन्हीं के नाम पर है। तो महात्मा गांधी, गांधी जी की बात करें तो पूरा देश उन्हीं के नाम पर है। तो ऐसे ध्यान रखेगा, देश रत्न, देश रत्न की उपाधि देने वाले कौन थे? महात्मा गांधी। नेक्स्ट है, मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आजम की उपाधि किसने दी थी? देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं मोहम्मद अली जिन्ना कौन थे। ये जो मोहम्मद अली जिन्ना थे ये एक प्रमुख राजनीतिक थे जो कि पाकिस्तान के थे। कहाँ के थे ये? पाकिस्तान के थे। एक प्रमुख राजनीतिक थे। ये मुस्लिम लीग के नेता थे। आगे चलकर ये पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल बने। क्या नाम था इनका? मोहम्मद अली जिन्ना। अब कायदे आजम का अर्थ समझ लीजिए। कायदे आदम आजम का जो अर्थ होता है उसका अर्थ होता है महान नेता, महान नेता। तो देखिए यहाँ पर जो हमारे महात्मा गांधी जी थे। ऑप्शन डी इसका राइट होगा। महात्मा गांधी जी ने मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आजम की उपाधि दी थी। इन्होंने इन्हें दो पत्र लिखे थे जिसमें उन्हें लिखा था कि प्रिय कायदे आजम। तो प्रिय कायदे आजम जो उन्होंने शब्द यहाँ पर यूज किया था तो उन्हें कायदे आजम की उपाधि उन्हीं महात्मा गांधी जी के द्वारा प्राप्त हुई थी। ये भी आपको परीक्षा के माध्यम से ध्यान रखना है। मोहम्मद अली जिन्ना कौन थे? ये पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल भी थे। अब देखिए यहाँ पर हमने तीन बातें जानी कि महात्मा गांधी ने तीन लोगों को उपाधियों से नवाजा। रविन्द्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि दी थी और राजेंद्र प्रसाद को देश रत्न की उपाधि दी थी और मोहम्मद अली जिन्ना जो कि पाकिस्तान के कौन थे, पहले गवर्नर जनरल, उन्हें कायदे आजम की उपाधि दी। कायदे आजम में आप ऐसे ध्यान रख लो, गांधी जी हमेशा कायदे में रहते थे, हिंसा नहीं करते थे, हमेशा कायदे में रहते थे, तो कायदे आजम ऐसे आप ध्यान रख पाओगे। ये महात्मा गांधी जी ने तीनों Upadhiyan दी थी। किन किन को? रविन्द्रनाथ टैगोर, राजेंद्र प्रसाद और मोहम्मद अली जिन्ना को। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता की उपाधि किसने दी थी? ऑप्शन ए सुभाष चंद्र बोस। देखिए सुभाष चंद्र बोस, अब बात है 4 जून 1944 की। तो 4 जून 1944 को सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर रेडियो से एक संदेश प्रसारित करते हुए महात्मा गांधी को देश का पिता कहकर संबोधित किया था। इसके बाद बात है 6 जुलाई, अब एक महीने का डिफरेंस है। 6 जुलाई 1944 को सुभाष चंद्र बोस ने फिर एक बार रेडियो सिंगापुर से एक संदेश प्रसारित कर गांधी जी को राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया। बाद में भारत सरकार ने इस नाम को मान्यता दे दी और महात्मा गांधी जी को राष्ट्रपिता कहा जाने लगा। तो ऑप्शन इसका ए है, महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता की उपाधि किसने दी थी? सुभाष चंद्र बोस ने। वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दी थी? वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दी थी? तो देखिए वल्लभ, सरदार वल्लभ भाई पटेल जो थे भारत के पहले उपराष्ट्रपति थे और यहाँ पर इनको इसकी उपाधि दी थी बारडोली की महिलाओं ने। किसकी महिलाओं ने? बारडोली की महिलाओं ने। यहाँ पर देखिए सत्याग्रह आंदोलन के सफल होने के बाद वहाँ की जो महिलाएं थीं, बारडोली की, बारडोली एक जगह का नाम है, बारडोली की महिलाएं थीं, उन्होंने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी, उन्हें सरदार कहकर पुकारा। तो सरदार की उपाधि किसने दी थी? बारडोली की महिलाओं ने। अब देखिए अगला है, स्वामी विवेकानंद को स्वामी की उपाधि किसने दी थी? ऑप्शन बी रजा खेतड़ी, रजा खेतड़ी। अब देखिए स्वामी विवेकानंद को जो उपाधि दी थी वो रजा खेतड़ी ने दी थी। आगे बढ़ते हैं इसी क्रम में, राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी?
ऑप्शन बी अकबर द्वितीय ने। देखिए राजा राम मोहन राय, ये राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि का मतलब ये हुआ, ये वास्तव में राजा नहीं थे, परंतु इन्हें राजा की उपाधि से नवाजा था, राजा कहकर पुकारा था किसने? अकबर द्वितीय ने। अब इनकी बात बात करें तो राजा राम मोहन राय आमतौर पर पुनर्जागरण के अग्रदूत और समाज सुधारक थे और इन्हीं को अकबर द्वितीय ने राजा कहकर पुकारा या राजा की उपाधि दी थी। ये भी परीक्षा के माध्यम से आपको ध्यान रखना है। दोस्तों दोस्तों ये कुछ हमारे महत्वपूर्ण topic थे जो कि हमने यहाँ पर कवर किए। वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक करें।